नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका अपना YouTube channel पे जिसका नाम है new movies update. दोस्तों अगर आप हो भाईजान सलमान खान के फैन तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, क्योंकि भाईजान के मूवी Radhe को लेके एक बड़ी अपडेट आ चुके हैं जो कि दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दरअसल एक रिसेंट अपडेट के अनुसार भाईजान के मूवी Radhe की रिलीज डेट को लेकर कंफर्म किया गया है, जो मूवी रिलीज अब तक हो चुके होते और न जाने कितने करोड़ की बिजनेस भी कर चुके होते। लगभग 100 करोड़ बजट वाली मूवी Radhe, जिसको बॉक्स ऑफिस पे हिट होने के लिए लगभग 130 करोड़ से ज्यादा बिजनेस करने होंगे और करेगी भी बहुत ही आसानी से, क्योंकि भाईजान की मूवी है और भाईजान की फैन फॉलोइंग पूरी दुनिया पे क्रेज देखने को मिलता है। यहाँ पे जो अपडेट बताया जा रहा है वो ये है कि Radhe मूवी अब 2020 पे रिलीज नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, देश की हालत को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। अब ये मूवी रिलीज होगी 2021 पे, वो भी दोस्तों ईद के मौके पर। बताना चाहूंगा दोस्तों, बहुत ही सैड न्यूज हो सकते हैं आपके हिसाब से, जबकि मूवी के लिए बहुत ही बेसब्री से लोग इंतजार में हैं। एक एक्शन थ्रिलर मूवी है दोस्तों Radhe, जिसमें स्टार कास्ट पे देखने को मिलेंगे आपको सलमान खान, भाईजान, दिशा पटनी, जेके श्रॉफ और रणदीप हुड्डा को इस फिल्म को नजर आने वाला है। फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रभु देवा सर ने, जिन्होंने दोस्तों इससे पहले भी सलमान खान की मूवी वांटेड को डायरेक्ट किया था। यहाँ पे दोस्तों Radhe मूवी की अगर बात की जाए तो दोस्तों जो राउडी करेक्टर हमें देखने को मिले थे वांटेड मूवी में, ठीक दोस्तों उसी अंदाज के करेक्टर हमें Radhe मूवी में सलमान खान भाईजान को देखने को मिलेंगे। लेकिन भाईजान सलमान खान का कहना है इस मूवी का बजट ज्यादा है और एक्शन तौर पे देखा जाए तो Radhe मूवी वांटेड का बाप है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा ही कहा था भाईजान सलमान खान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए। तो इस मूवी पे आप लोगों को बेहतरीन एक्शन देखने को मिलेंगे, इंटरेस्टिंग मोमेंट वाली क्लाइमेक्स स्क्रीन देखने को मिलेंगे, साथ ही साथ जबकि इस मूवी में रणदीप हुड्डा है तो ट्विस्ट वाले मोमेंट तो देखने को मिलेंगे ही। साथ ही साथ दोस्तों इस मूवी के और एक एक्साइटेड कर देने वाली जो बात है वो ये है कि इस मूवी के एक गाने स्टाइलिश स्टार अल्लू अर्जुन की मूवी डीजे के सिट्टी मार सॉन्ग के रीमेक वर्जन होगा, जिसमें दोस्तों आप लोगों को अल्लू अर्जुन के गाने पर भाईजान सलमान खान को ठुमके लगाते हुए देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों है ना बहुत ही सारे ट्विस्ट इस फिल्म में। तो दोस्तों फैंस का कहना है जब ये मूवी रिलीज होगी, रिलीज के पहले दिन एक्सपेक्टेड इंडिया बॉक्स ऑफिस में नेट कलेक्शन 45 से लेकर 50 करोड़ की बिजनेस यानी ओपनिंग डे ले सकते हैं। वही दोस्तों फिल्म को अगर नेगेटिव रिव्यू मिलता है अपने ऑडियंस से तो दोस्तों फैंस का कहना है ये मूवी फिर भी life time India box office पे ग्रॉस कलेक्शन 200 करोड़ की बिजनेस बहुत ही आराम से कर लेगी। और अगर फिल्म को बहुत ही अच्छे और पॉजिटिव रिव्यू मिलता है अपने ऑडियंस से तो दोस्तों भाईजान सलमान खान की movie life time India box office पे ग्रॉस कलेक्शन 500 से लेकर 700 करोड़ की बिजनेस बहुत ही आराम से कर लेगी, जो कि दोस्तों फिल्म के लिए ब्लॉकबस्टर साबित होगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है भाईजान की movie Radhe life time India box office पे कितने करोड़ की बिजनेस कर पाएगी? साथ ही साथ दोस्तों अगर आप सलमान खान भाईजान के फैन हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इसी तरह के मूवीज अपडेट वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे। तब तक के लिए मिलता है अगले वीडियो में। Take care, bye.